नमस्कार मित्रों, जनरल agriculture के सेकंड पार्ट में आप सभी का स्वागत है। चलिए आइए शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे Biodiversity की। Biodiversity जिसे हिंदी में बोलते हैं जैविक या जीव विविधता। इसका मतलब होता है कि हमारा जो बायोस्फीयर है, हमारे बायोस्फीयर में जितने भी इकोसिस्टम्स हैं, जो कि टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं, मरीन हो सकता है या एक्वाटिक ecosystem हो सकते हैं, उन सब में जितने भी ऑर्गेनिजम्स मिल रहे हैं हमें, उन सब के बीच में कितनी डिफरेंसेस या कितनी वेरिएबिलिटी है, वो ऑर्गेनिज्म कितने टाइप के हैं, तो उसको बोलते हैं हम Biodiversity. ये term 1985 में वॉल्टर जी रोजन ने दिया था। हम Biodiversity को तीन लेवल्स पे स्टडी कर सकते हैं। जेनेटिक लेवल पे, जिसको हम genetic diversity बोलते हैं, स्पीसीज़ लेवल पे, जिसे हम species diversity बोलते हैं, या फिर ecosystem या कम्युनिटी लेवल पे, जिसे हम ecosystem या community diversity बोलते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम genetic diversity की। genetic diversity का मतलब होता है कि जेनेटिक लेवल पे या जीन के लेवल पे कितनी कितने डिफरेंसेस हैं। जैसे कि हम सब जानते हैं कि हमारे जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं ये सब बने हैं सेल्स के, तो सेल्स के अंदर होते हैं जीन्स। अब ये जीन्स अलग-अलग ट्रेट्स को रिप्रेजेंट करते हैं। से फॉर एग्जांपल, कोई जीन टॉलनेस या शॉर्टनेस या फैटनेस या colour, light colour, dark colour, shape, size, इन सबको अलग-अलग जीन्स रिप्रेजेंट करते हैं। तो किसी में कोई जीन होगा तो उसका वो ट्रेट आ जाएगा, नहीं होगा तो नहीं आएगा। तो अगर इस तरह से अलग-अलग वैरायटीज़, अलग-अलग स्ट्रेन्स और अलग-अलग रेसेस हो, डिफरेंस पैदा हो जाता है उनमें। तो अगर हम जैसे हम agriculture सेंस में बात करें तो हम बोल सकते हैं कि कोई प्लांट है, कोई दो, दो एक टाइप के प्लांट्स हैं, तो इस उसकी इस वाली वैरायटी में जो है वो डिजीज़ रेजिस्टेंस ज़्यादा है या इंसेक्ट पेस्ट का रेजिस्टेंस ये रेजिस्ट करता है, पर ये दूसरा जो इसी के जैसा दिखता है वो नहीं कर पाता। तो वो क्यों? क्योंकि वो इंसेक्ट रेजिस्टेंट जीन उस वाले प्लांट में है, तो जिसमें होगी वो रेजिस्ट कर पाएगा अगर कोई इंसेक्ट पेस्ट का अटैक हो रहा है तो। तो इस तरह से हम बोल सकते हैं कि जिसमें होगा वो कर पाएगा, जिसमें नहीं होगा वो नहीं कर पाएगा। तो इससे हम क्या बोल सकते हैं कि जो स्पीसीज़ ज़्यादा जिसमें genetic diversity है, वो चेंज्ड environment में ज़्यादा अच्छी तरह सर्वाइव कर पाएगी। तो जितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी होगी उतना ज़्यादा अडेप्टेशन होगा। से फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई ड्राउट हो गया, सूखा पड़ गया, अकाल हो गया या फेमाइन आ गया, तो कोई वैरायटी ड्राउट रेजिस्टेंट अगर होगी तो वो ज़्यादा अच्छा सर्वाइव कर पाएगी वहाँ पे, जो नहीं होगी वो नहीं कर पाएगी। तो इस तरह से genetic diversity का ये फ़र्क पड़ता है। जो स्पीसीज़ में genetic diversity कम होती है, हम उन्हें बोलते हैं कि वो स्पीसीज़ ज़्यादा यूनिफॉर्म है, मतलब एक जैसी है, जैसे कि मोनोकल्चर में होता है। ठीक है, तो आगे चलते हैं, हम species diversity की बात करते हैं। species diversity मतलब, स्पीसीज़ का मतलब होता है कि वो ऑर्गेनिजम्स, वो ऑर्गेनिजम्स जो जेनेटिकली इतना ज़्यादा एक जैसे हैं कि वो आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं और फर्टाइल ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो अगर उनमें कोई डिफरेंसेस आ रहे हैं तो हम उसे बोलेंगे species diversity. इसके दो कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, स्पीसीज रिचनेस और स्पीसीज इवननेस। तो आगे देखते हैं कम्युनिटी या ecosystem diversity को। कम्युनिटी मतलब कि एक ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन जो एक ही टाइम पे एक ही जगह पे है, जैसे कि हमारी फॉरेस्ट कम्युनिटी हो सकती है या ग्रासलैंड कम्युनिटी हो सकती है, लेक्स, पॉन्ड्स, रिवर्स, वहाँ पे बहुत ज़्यादा डाइवर्स इकोसिस्टम्स हो सकते हैं, तो उसको हम बोलते हैं community diversity. तो ये जो हमारी जितनी भी कम्युनिटीज़ हैं उनके डिफरेंसेस कैसे हो सकते हैं, जैसे कि एक ecosystem है, यहाँ पे एबायोटिक रिसोर्सेज अलग हैं, उनका एनवायरमेंटल कंडीशंस अलग हैं। दूसरा थोड़ा हम थोड़ी और कुछ किलोमीटर दूर चले तो वहाँ के फ्लोरा फौना चेंज, फ्लो वहाँ का फ्लोरा चेंज हो गया, फौना चेंज हो गया, वहाँ का टेम्परेचर चेंज हो गया, तो उसकी वजह से प्लांट की स्पीसीज़ चेंज हो जाएंगी। तो इस तरह से हमारी अलग-अलग कम्युनिटीज़ की अलग-अलग इकोसिस्टम्स के चेंज होने पे डिफरेंसेस हो सकते हैं, तो हम उसे बोलते हैं कम्युनिटी या ecosystem diversity. फिर हम बात करते हैं वर्ल्ड में biodiversity का क्या सिनेरियो है। तो पूरे वर्ल्ड में 17 मेगा डाइवर्स कंट्रीज़ हैं, जो कि हैं Bolivia, Brazil, China, Colombia, Costa Rica, Congo, Ecuador, Indonesia, Kenya, Madagascar, Malaysia, Mexico, Peru, Philippines, South Africa, Venezuela और हमारी प्यारी कंट्री इंडिया।
तो ये सारी कंट्रीज़ जो हैं बहुत ज़्यादा बायो डाइवर्स हैं, मतलब Biodiversity इनमें बहुत ज़्यादा है। जैसे कि हम बोल सकते हैं इनमें सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट पूरे वर्ल्ड की Biodiversity इन्हीं के पास है। और इनके पास ट्रेडिशनल नॉलेज भी काफ़ी है, जिसकी वजह से इन्होंने एक अपना खुद का ग्रुप बनाया है जिसे बोलते हैं like minded mega diverse countries. ये जो ग्रुप है इसका मेंबर, इसका प्रेसिडेंट रह चुका है इंडिया दो साल के लिए, 2004 से 2006 में रह चुका है। तो जैसे कि हम बोल रहे थे कि इंडिया बहुत बायोडाइवर्स है, तो हम बता दें कि इंडिया का जो टू थर्ड ज्योग्राफिकल एरिया है उसमें फोर्टी फोर थाउजेंड प्लांट्स और seventy seven thousand animal species हैं, जो वर्ल्ड के फ्लोरा का सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट और वर्ल्ड के फौना का सेवन परसेंट रिप्रेजेंट करती हैं। अबाउट फाइव थाउजेंड स्पीसीज़ जो फ्लावरिंग प्लांट्स की हैं वो इंडिया में ओरिजिन हुई हैं, जो वन फोर्टी वन जनरा और फोर्टी सेवन फैमिलीज़ को बिलोंग करती हैं। हमारी कंट्री ट्रेडिशनल क्रॉप वैरायटीज़ का भी एक बहुत अच्छा खासा सोर्स है। क्रॉप प्लांट्स के बारह डाइवर्स रीजन्स में से इंडिया की रैंक फर्स्ट आती है और एग्रीकल्चरल स्पीसीज़ के कंट्रीब्यूशन में इंडिया की रैंक सेवेंथ है। तो हम बोल सकते हैं कि इंडिया बहुत ज़्यादा डाइवर्स कंट्री है। तो ये Diversity इंडिया की तीन मेजर सेंटर्स में ज़्यादा ज़्यादा पाई जाती है, जो है ईस्टर्न हिमालयाज़, वेस्टर्न घाट्स और वेस्टर्न हिमालयाज़। ये तीन एंडेमिक सेंटर्स हैं इंडिया के। ये तीन सेंटर्स, एंडेमिक का मतलब होता है कि कोई प्लांट या कोई एनिमल पॉपुलेशन किसी एक ही जगह पे पाई जाए और उसके अलावा कहीं और नहीं पाई जाए, सिर्फ उसी जगह पे वही टाइप की चीज़ स्पीसीज़ पाई जाती हैं। तो ऐसे ये तीन सेंटर्स हैं जहाँ पे एंडेमिक स्पीसीज़ हैं जो कहीं और नहीं मिलती। तो इंडिया ने अपनी Biodiversity को कंजर्व करने के लिए और उसके सस्टेनेबल यूज़ को प्रमोट करने के लिए Biodiversity एक्ट ऑफ 2002 पास किया था। ये एक्ट जो है national biodiversity authority, state biodiversity board और Biodiversity मैनेजमेंट कमिटीज़ के सेटअप करने की सलाह देता है और ये ट्रेडिशनल नॉलेज को भी रिस्पेक्ट और प्रोटेक्ट करता है और हेरिटेज साइट्स को नोटिफाई करने का भी प्रोविज़न देता है। यहाँ हम बात कर सकते हैं एक और चीज़ की जिसका नाम है international convention on biodiversity. Convention on biodiversity ये एक इंटरनेशनल लीगल इंस्ट्रूमेंट है जो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के कंजर्वेशन और सस्टेनेबल यूज़ को प्रमोट करता है और जितना भी लोकल इनोवेशन है उससे सपोर्ट करता है। इसको इंडिया ने 1994 में रेटिफाई किया था। आगे हम बात कर सकते हैं कि biodiversity की इम्पोर्टेंस क्या है। डाइवर्सिटी, जितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी होगी उतना खूबसूरत नेचर होगा। बहुत डिफरेंट टाइप के प्लांट्स, एनिमल्स हमें देखने को मिलेंगे। तो ये biodiversity की केवल एस्थेटिक वैल्यू ही नहीं है कि हम बर्ड वॉचिंग कर रहे हैं या इको टूरिज्म कर रहे हैं या उसको पाल रहे हैं कुछ पेट्स को या गार्डनिंग कर रहे हैं, इसकी केवल एस्थेटिक वैल्यू नहीं है। biodiversity की वजह से हमारी बहुत सारी चीज़ें biodiversity की वजह से चलती हैं। जैसे कि ये agriculture, livestock, forestry, fishery, इन सबको जितनी भी नेचुरल रिसोर्सेज प्रोवाइड करानी है वो कौन करता है? Biodiversity. इंडिया में 90% मेडिसिन जो हैं वो प्लांट से ऑब्टेन्ड होती हैं। हमें कोई नया सोर्स ऑफ क्रॉप चाहिए तो हमें biodiversity पर डिपेंड करना पड़ेगा। अगर हम देख रहे हैं कि ओके हमें कोई इम्प्रूव्ड वैरायटी चाहिए तो हम biodiversity की तरफ जाएंगे। तो हम ढूंढेंगे कि ओके ऐसा भी होता है तो ऐसा भी हो सकता है, ओहो ऐसा भी है। तो ज़्यादा से ज़्यादा जितनी होगी biodiversity उतना ही ज़्यादा हमारा जो ecosystem है वो स्टेबल और हेल्दी होगा। अगर एक भी स्पीसीज़ लूज़ हो रही है किसी कैटास्ट्रॉफी की वजह से या किसी और वजह से, तो उसकी वजह से हमारा जो ecosystem है वो काफ़ी हद तक इफ़ेक्ट होता है। तो biodiversity हमारे ecosystem के जो एबायोटिक रिसोर्सेज हैं उनके इफ़ेक्टिव और ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन में हेल्प करती है। जैसे कि हम बात कर रहे थे कि कितना इम्पोर्टेंट है biodiversity हमारे लिए, तो इसको थ्रेट भी उतना ही ज़्यादा है, क्योंकि ह्यूमन नीड्स, ह्यूमन डिज़ायर्स का कोई एंड नहीं है। तो इसी वजह से जो ह्यूमन बीइंग्स हैं वो biodiversity को ओवर एक्सप्लॉइट करते हैं। जैसे हमारी जो भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं हम उन्हें इतना ज़्यादा ओवर एक्सप्लॉइट करते हैं कि हमारा वहाँ पे biodiversity का लॉस हो जाता है। सबसे बड़ा फैक्टर जो biodiversity के लॉस का है वो है उसकी डिस्ट्रक्शन का हैबिटेट। लाइक हमारा जो भी बायोडाइवर्स एरियाज़ हैं, जो भी हमारा ecosystem है, हमें वहाँ पे क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है तो उसकी वजह से हमें इंडस्ट्रियलाइजेशन करना है, पेड़ काटने हैं, अर्बनाइजेशन करना है, तो उसकी वजह से हम हैबिटेट को डिस्ट्रक्ट करते हैं, सपोज़ हमें agriculture ही करना है, बहुत ज़्यादा कमर्शियल स्केल पे बहुत ज़्यादा करना है, तो हम बहुत सारे पेड़ काट देंगे। उस पेड़ में बहुत सारी चिड़ियाँ, बहुत सारे जानवर और छोटे माइक्रोब्स रह सकते हैं, तो उन सब का लॉस हो जाता है। तो इस वजह से हम बोल सकते हैं कि अगर एशिया में, ट्रॉपिकल एशिया में जो 65% लॉस होता है biodiversity का, उसका अकेला 80% लॉस को केवल और केवल इंडिया कंट्रीब्यूट करता है। तो forestry, fisheries, plantation agriculture, manufacturing, dam construction, कुछ भी बोलिए, इन सब में biodiversity का लॉस होता है। दूसरा आया हमारा पॉल्यूशन। अब हम देखते हैं कि जितनी भी इंडस्ट्रीज़ हैं, इन सब का मोस्टली डिस्चार्ज कहाँ होता है? रिवर्स में। जितना भी इंडस्ट्रियल डिस्चार्ज है सीधा रिवर्स में जाएगा, कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा। मोस्टली ऐसा इंडस्ट्रीज़ का होता था पहले, अभी भी काफ़ी का होता है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि जो हमारी पानी है उसमें न्यूट्रिएंट्स की मात्रा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि वाटर का जो बीओडी है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, वो बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स नीचे रह रहे हैं उस पानी में, उसमें वाटर बॉडी में जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं, वो लोगों को ऑक्सीजन की डिमांड इतनी बढ़ जाएगी उनकी, उनको ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो वो लोग, वो जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं मरने लगेंगे। तो पेस्टिसाइड्स जा रहे हैं या इंडस्ट्रियल केमिकल्स जा रहे हैं या फैक्ट्री का एमिशन है, तो इस तरह से, या फिर हम हिल्स को इरोड कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, तो पॉल्यूशन की वजह से यूट्रोफिकेशन भी होता है और बहुत तरीके से डिग्रेडेशन हो जाता है हमारी biodiversity का। उसके बाद काफ़ी सारे नेचुरल कलामिटीज़ हैं, जैसे कि अर्थक्वेक हो गया, फॉरेस्ट फायर हो गया, कोई वॉल्कन इरप्ट हो गया, सुनामी आ गया, फ्लड्स, ड्राउट। अब तो हम ये भी कह सकते हैं कि क्लाइमेट चेंज की वजह से बहुत biodiversity लॉस हो जाता है, वो कहीं ना कहीं घूम के जो एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ की वजह से होती है। तो हम बोल सकते हैं कि हमने बहुत लॉस किया है और बहुत लॉस हुआ है। एक और फैक्टर है biodiversity लॉस का, वो है एग्जॉटिक स्पीसीज़ का इंट्रोडक्शन करना। लाइक हम, हमारी एक agriculture में बहुत ख़तरनाक स्पीसीज़ है जिसे बोलते हैं वाटर हाइसिंथ या लेंटाना। तो वाटर हाइसिंथ की वजह से जो उसकी पॉपुलेशन, उसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा फास्ट होती है। वो इतना ज़्यादा फास्ट ग्रो करता है कि उसकी वजह से कोई और स्पीसीज़ ग्रो ही नहीं कर पाती और ऑक्सीजन मतलब बाकी स्पीसीज़ को मिल ही नहीं पाता, जगह नहीं मिल पाती, कुछ नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से वो ग्रो ही नहीं कर पाती हैं। तो क्या होता है कि उसके अलावा कुछ और ग्रो नहीं कर पाता। वैसे ही 1859 में एक यूरोपियन रैबिट इंट्रोड्यूस किया गया था ऑस्ट्रेलिया ने, जिसने क्या किया कि जितनी भी बायोलॉजिकल कंट्रोल था जो एक्चुअली मेंटेन करता था कि ओके इस पेस्ट पे ये, इस प्लांट पे ये पेस्ट अटैक कर रहा है तो इस पेस्ट को कंट्रोल कर रहा है एक बायो कंट्रोल एजेंट, तो उस रैबिट ने आके उस बायो कंट्रोल एजेंट को ख़त्म कर दिया। तो क्या हुआ कि उस प्लांट्स पे, स्पीसीज़ पे उस पेस्ट का अटैक बढ़ गया, जिसकी वजह से वो प्लांट स्पीसीज़ ख़राब हो गई। तो क्या हुआ कि इस तरह से बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस हो जाता है अगर हम कोई बाहर से कोई एक्सॉटिक स्पीसीज़ आती है तो। उसके बाद जैसे कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन हो गया या झूम कल्टीवेशन जिसे बोलते हैं, तो उसमें क्या होता है कि हम एक पैच ऑफ लैंड पे काम कर रहे हैं, उसके बाद हमने उस पर बहुत टाइम तक उसको पूरा उसके रिसोर्सेज यूज़ कर लिए, उसके बाद हम दूसरे पैच पे गए उसे जलाने के बाद, तो क्या हुआ कि वहाँ की जो रिसोर्सेज थी वो तो ख़त्म हो गई, अब हम दूसरी जगह जा रहे हैं फिर वहाँ के ख़त्म करेंगे, तो इन सबसे biodiversity लॉस बहुत ज़्यादा होता है। इन सब की वजह से क्या होता है कि हमारी जो स्पीसीज़ हैं वो एक्सटिंक्ट हो जाती हैं। तो एक्सटिंक्शन भी काफ़ी टाइप का हो सकता है। नेचुरल एक्सटिंक्शन हो सकता है जो एनवायरमेंटल कंडीशंस की वजह से हो, मास एक्सटिंक्शन हो सकता है जो किसी कैटास्ट्रोफी की वजह से हो, मतलब सारी की सारी एक साथ सारी पॉपुलेशन ख़त्म हो गई। एंथ्रोपोजेनिक हो सकता है जो ह्यूमन डिज़ायर्स की वजह से, लाइक हम कुछ ओवर कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, हम पॉल्यूशन कर रहे हैं, इन सब की वजह से। तो सबसे ज़्यादा खतरा किसको होता है? सबसे ज़्यादा खतरा होता है उन स्पीसीज़ को जिनकी बॉडी साइज़ बड़ा है या जिनका पॉपुलेशन साइज़ कम है और रिप्रोडक्टिव रेट भी कम है, जैसे कि ब्लू व्हेल हो गया या जायंट पांडा हो गया हमारा। जो स्पीसीज़ हाई ट्रॉपिक लेवल पे फीड कर रही हैं, जैसे कि हमारी ईगल हो गई या बंगाल टाइगर हो गया, या जिनके फिक्स्ड माइग्रेटरी रूट हैं जैसे कि ब्लू व्हेल हो गई, लोकलाइज्ड हैं जो लोग, तो ऐसा क्या होता है कि इन लोगों को ज़्यादा खतरा होता है एक्सटिंक्शन का। तो अब हमारी कौन सी स्पीसीज़ कितना एक्सटिंक्ट है या उसका क्या कंजर्वेशन स्टेटस है, तो उसको हमें कलर कोडेड इंफॉर्मेशन शीट में अगर रिकॉर्ड करते हैं तो उसे बोलते हैं रेड डेटा बुक। ये रेड डेटा बुक जो है ये 1917 में सर्वाइवल सर्विस कमीशन थी आईयूसीएन की, उसने रिलीज़ की थी। इसमें सारे एंडेंजर्ड प्लांट्स और एनिमल्स हैं जिनकी कलर कोडिंग की गई है, जैसे कि एक्सटिंक्ट के लिए ब्लैक, एंडेंजर्ड के लिए रेड और वल्नरेबल के लिए yellowish orange, rare white, recover कर रही हैं जो स्पीसीज उनके लिए ग्रीन, और जिनका डेटा हमारे पास सफिशिएंट नहीं है उनको ग्रे से कोड किया गया था। तो हम ये बोल सकते हैं कि वर्ल्ड वाइड कंजर्वेशन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है स्पीसीज़ का, ताकि biodiversity का लॉस कम हो। आगे देखते हैं हम biodiversity hotspots की बात करते हैं। Biodiversity hotspots का मतलब होता है वो एरियाज़ जहाँ पे कोई यूनिक biodiversity है और उन पर बहुत ज़्यादा थ्रेट है एक्सटिंक्ट होने का। तो ये दो क्राइटेरिया हैं biodiversity हॉटस्पॉट होने के कि वहाँ पे कोई एंडेमिक स्पीसीज़ हो और वो एरिया ह्यूमन थ्रेट के अंडर आता हो। टोटल वर्ल्ड में अराउंड थर्टी फोर biodiversity hotspots हैं जो वन पॉइंट फोर परसेंट लैंड का लेते हैं और अराउंड सिक्सटी परसेंट अर्थ की स्पीसीज़ को सपोर्ट करते हैं। ये कॉन्सेप्ट सबसे पहले Norman Myers ने लाए थे नाइनटीन नाइन्टीज़ में। एक्चुअली नाइनटीन नाइन्टी में इसे रिवाइज़ किया गया था और नाइनटीन एटी एट में एक्चुअली ये कॉन्सेप्ट उभर के आया था Norman Myers की एक आर्टिकल में, जिसका नाम था द एनवायरमेंटलिस्ट। तो इस तरह से थर्टी फोर hotspots हैं जो पूरे वर्ल्ड में हैं। इंडिया में north east, eastern Himalayas, western Ghats और अंडमान निकोबार आइलैंड को हम हॉटस्पॉट बोलते हैं। और इन hotspots के अलावा इंडिया में स्पेशल hotspots हैं जैसे कि मैनग्रोव्स, वेटलैंड्स और स्वैम्प्स। तो इन सब के कंजर्वेशन की बात हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। आपके सब्र के लिए धन्यवाद। जो भी आपकी क्वेरीज हों आप डाल सकते हैं, मेल कर सकते हैं, टेलीग्राम पे मैसेज डाल सकते हैं और कुछ भी अगर।